online स्टडी classes में एक बार फिर मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो की शुरुआत हम जूनियर एडेड हाई स्कूल में जो शिक्षक संबंधित है, जूनियर एडेड स्कूलों में प्रधानाध्यापक और सहायक अध्यापक के अठारह सौ चौरानवे पदों पर हाई कोर्ट के आदेश पर ऑफलाइन आवेदन करने वाले 350 से अधिक अभ्यर्थियों के फॉर्म निरस्त कर दिए गए हैं। तो 350 ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनके फॉर्म निरस्त हो गए हैं। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय की ओर से इन अभ्यर्थियों के एडमिट कार्ड गुरुवार दोपहर बाद वेबसाइट पर जारी कर दिया जाएगा। तो जिनके फॉर्म निरस्त हुए हैं उनका जो एडमिट कार्ड है गुरुवार को दोपहर के बाद वेबसाइट पर जारी किया जाएगा। इन अभ्यर्थियों के लिए प्रयागराज में पाँच अतिरिक्त परीक्षा केंद्र बनाया जाएगा। तो इन जिन जिन अभ्यर्थियों का फॉर्म निरस्त हुआ है इनके लिए प्रयागराज में पाँच अतिरिक्त केंद्र परीक्षा केंद्र बनाया जाएगा। हाईकोर्ट के आदेश पर स्नातक में 50 प्रतिशत से कम पाने वाले बीएड योग्यताधारी 2223 अभ्यर्थियों ने 7 अक्टूबर की रात 12 बजे तक ऑफलाइन फॉर्म जमा किया। से 1850 के आसपास अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र जारी किए गए हैं और जिन अभ्यर्थियों के आवेदन निरस्त किए गए हैं उनमें अधिकांश ऐसे हैं जिन्होंने नए सिरे से आवेदन किया है, यानी सभी अर्हता होने के बावजूद वे पूर्व में online आवेदन नहीं कर सके थे, तो उन्होंने इनके साथ मिलकर दोबारा आवेदन कर दिया। हाई कोर्ट के आदेश की आड़ में परीक्षा में शामिल होना चाह रहे थे और कुछ अभ्यर्थियों के अन्य कारणों से भी आवेदन पत्र निरस्त किए गए हैं। रजिस्ट्रार परीक्षा नियामक राजशेखर ने साफ किया है कि अभ्यर्थियों को किसी अन्य माध्यम से प्रवेश पत्र नहीं दिया जाएगा। यहाँ देखिए, सैकड़ों अभ्यर्थियों को नहीं मिला है प्रवेश पत्र। जूनियर एडेड हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापक एवं सहायक अध्यापक भर्ती के लिए online आवेदन करने वाले सैकड़ों अभ्यर्थियों का प्रवेश पत्र डाउनलोड नहीं हो रहा है। तो ये online करने वाले अभ्यर्थी हैं जिनका प्रवेश पत्र जो है डाउनलोड नहीं हो रहा है। इन अभ्यर्थियों ने निर्धारित वेबसाइट पर आवेदन किया और फीस भी जमा कर दिए। जब प्रवेश पत्र डाउनलोड करने गए तो निराशा हाथ लगी। कार्यालय में पता करने पर बताया गया कि फोटो हस्ताक्ष फोटो हस्ताक्षर या घोषणा पत्र देते हुए आवेदन प्रक्रिया पूरी नहीं करने के कारण आवेदन इनके निरस्त किए गए हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि आवेदन पत्र निरस्त करने से पहले इसकी सूचना उन्हें ईमेल पर देनी चाहिए थी ताकि आवश्यक कार्रवाई कर लेते। तो इस तरह सैकड़ों अभ्यर्थियों को अभी प्रवेश पत्र नहीं मिलेगा और उनके आवेदन फॉर्म को निरस्त कर दिया गया है। अगला न्यूज है प्रतियोगी मोर्चा के अध्यक्ष विकी खान की तरफ से टीजीटी और पीजीटी के रिजल्ट से संबंधित, मुख्यतः टीजीटी के रिजल्ट से संबंधित कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के समस्त प्रतियोगी भाइयों बहनों को सूचित करना है कि चयन बोर्ड में इंटरव्यू की व्यस्तता के कारण अगले चार दिनों तक टीजीटी के रिजल्ट आने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है। तो अगले चार दिनों तक जो टीजीटी का रिजल्ट है उसके आने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि चयन बोर्ड पीजीटी के इंटरव्यू में व्यस्त है। लेकिन प्रतियोगी मोर्चा का प्रयास जारी है कि 20 अक्टूबर तक टीजीटी के रिजल्ट ले लिए जाएं। तब तक आप लोग प्रसन्न रहिए और मस्त रहिए। आप सभी को, सभी लोगों को दुर्गा पूजा एवं दशहरा की हार्दिक बधाई। तो इस तरह से प्रयास जारी है कि 20 अक्टूबर तक रिजल्ट जो है टीजीटी का जारी कर लिया, करा लिया जाए। अगला न्यूज़ है कि टीजीटी के सत्ताईस हज़ार पद और LT GRADE के लगभग बारह हज़ार के आसपास जो पद हैं उनको निकलवाने, भर्ती निकलवाने के लिए रोजगार का महाआंदोलन जारी होगा बीस तारीख को। प्रदेश में पाँच लाख रिक्त पदों के तत्काल भर विज्ञापित करने और सभी लंबित भर्तियों को हर हाल में चुनाव तक पूरा करने और हर युवा को गरिमापूर्ण रोजगार की गारंटी देने जैसे मुद्दे को लेकर युवा मंच के बैनर तले पत्थर गिरजाघर पर रोजगार आंदोलन बुधवार को तिरालीसवें दिन भी जारी रहा है और विज्ञापन में अनावश्यक देरी से आक्रोशित युवाओं ने 20 अक्टूबर को महा आंदोलन का ऐलान किया है। तो विज्ञापन जारी नहीं हो रहा है, इससे आक्रोशित जो भी युवा हैं वह 20 अक्टूबर को महा आंदोलन का ऐलान किए हैं। युवा झांसे में आने वाले नहीं हैं और कहा गया है कि प्रदेश स्तर पर युवाओं को एकजुट करने का प्रयास किया जा रहा है और इस संबंध में हाल ही में इलाहाबाद छात्र संघ भवन में दर्जन भर संगठनों व प्रतिनिधियों की मीटिंग भी संपन्न हो चुकी है और कहा कि अब चुनाव आसन्न है और दिसंबर जनवरी में कभी भी चुनाव आचार संहिता लागू हो सकता है और ऐसे में रिक्त पदों पर विज्ञापन अधर में फंस सकता है, इसलिए महा आंदोलन जो है बीस अक्टूबर को किया जाएगा। अगला न्यूज़ भी जूनियर एडेड भर्ती परीक्षा से संबंधित है कि अगर जूनियर हाई स्कूल प्रधानाध्यापक सहायक अध्यापक चयन परीक्षा 2021 का आयोजन सत्रह अक्टूबर को दो पालियों में होगा और इससे संबंधित प्रश्न पत्र लीक होने जैसे भ्रामक समाचार सोशल मीडिया या व्हाट्सएप पर वायरल होने पर संबंधित उत्तरदायी तत्वों के खिलाफ साइबर क्राइम के तहत एफआईआर दर्ज कराई जाएगी। महानिदेशक स्कूल शिक्षा अनामिका सिंह ने यह आदेश जारी किया है। उन्होंने परीक्षा संपन्न कराने संबंधी दिशा निर्देश जारी करते हुए कहा कि अक्सर देखने में आता है कि परीक्षा शुरू होने से पहले या इसके दौरान सोशल मीडिया पर प्रश्न पत्र लीक होने संबंधी समाचार वायरल होने लगते हैं और इस पर रोक लगाना जरूरी है, क्योंकि इससे परीक्षा की शुचिता प्रभावित होती है। वायरल करने वाले उत्तरदायी लोगों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। यह बहुत ही अच्छा निर्णय लिया गया है। परीक्षा के लिए मंडल मुख्यालय के जिलाधिकारी की अध्यक्षता में सात सदस्यीय कमेटी बनाई गई जाएगी और परीक्षा केंद्र व्यवस्थापक, पर्यवेक्षक, स्टैटिक मजिस्ट्रेट को भी कैमरा युक्त मोबाइल फ़ोन, स्मार्टफोन ले जाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो इस तरह से काफ़ी अच्छी व्यवस्था की गई है। आप देखिए उस दिन क्या होता है, पेपर वायरल होता है कि नहीं। दोस्तों इसी के साथ हमारा यह आज का वीडियो समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को हमारे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को हमारे ज़रूर सब्सक्राइब करिए।